सो गाइज, अगर आपकी भी एयरटेल की सिम लॉस्ट हो गई है, मतलब अगर आपका फ़ोन कहीं पर गिर जाता है या फिर चोरी हो जाता है, तो जिससे आपकी एयरटेल की सिम लॉस्ट हो गई होगी या फिर आपकी किसी और वजह से आप सिम डाले होंगे अपने पॉकेट में, उससे गिर गई होगी, तो आपकी भी सिम लॉस्ट हो गई होगी। इस केस में अगर आपकी सिम लॉस्ट हो जाती है तो सिम तो सबसे बड़ी टेंशन ये हो जाती है कि जो उस फ़ोन नंबर से बैंक अकाउंट लिंक होंगे, सभी पेमेंट्स लिंक होंगे, सबसे बड़ी टेंशन ये हो जाती है कि कहीं उसका मिसयूज ना हो जाए, जिस वजह से आपको अपनी लॉस्ट सिम को ब्लॉक कराना बहुत ही जरूरी है। आप भी अगर इसीलिए मेरे इस वीडियो को देखने आए हैं, अगर आपकी सिम लॉस्ट हो गई है उसको आप ब्लॉक कराना चाहते हैं तो आप कैसे ब्लॉक करा सकते हैं, जो कि आज की इस वीडियो में आपको फुल डिटेल से बताऊंगा। सो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। So without wasting any more time let's get started. Guys, सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अगर आपकी सिम लॉस्ट हो गई है तो आपको कैसे उसको ब्लॉक कराना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ब्लॉक जो आप कराते हैं वो परमानेंटली ब्लॉक नहीं होती। काफी बंदे ऐसे हो जाते हैं कि भाई सोचते हैं भाई ब्लॉक करा देंगे तो ऐसा तो नहीं है कि परमानेंटली बंद हो जाएगी, उस सिम का हम यूज ही नहीं कर पाएंगे। तो आप सिंपल से ब्लॉक कराने के बाद आप नियरेस्ट किसी भी एयरटेल स्टोर पर जाकर अपनी सिम को निकला सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो आप ब्लॉक कराने के लिए करना क्या है, आपको सिंपल से आपको फर्स्ट स्टेप करना क्या है, अगर आपकी सिम लॉस्ट हो गई है इसको ब्लॉक कराने के लिए सिंपल से आपको एयरटेल का कस्टमर केयर नंबर देखने को मिल जाता है, जो कि 198 और साथ में 121, इन दोनों ही नंबर पर किसी पर भी आप कॉल कर सकते हैं। एंड जैसे ही अपने एयरटेल के कस्टमर केयर से कनेक्ट हो जाते हैं, उनसे आपको बोलना है सर मेरी सिम लॉस्ट हो गई है, फोन चोरी होने की वजह से या फिर किसी भी वजह से आपकी सिम लॉस्ट हो जाती है, उनको रीजन बताना है। एंड इसके बाद आपको बोलना है कि इसको ब्लॉक कर दीजिए। ब्लॉक करने से पहले वो आपकी कुछ डिटेल मांगेंगे। सबसे पहले तो जिस भी बंदे के नेम पर सिम होगी, मतलब अगर आपकी सिम लॉस्ट हुई है वो आप ही के नेम पर है, आपके आधार कार्ड पर है, तो आपसे कुछ डिटेल मांग सकते हैं, लाइक डेट ऑफ बर्थ मांग सकते हैं, स्टेट पूछ सकते हैं, आधार कार्ड के लास्ट के 4 डिजिट पूछ सकते हैं। तो ये डिटेल कुछ आपको बेसिक सी डिटेल उनको शेयर करनी पड़ेगी। जैसे ही वो कंफर्मेशन हो जाती है उनको कि आप ही के नेम पर ये सिम थी, तो वो उधर से ब्लॉक कर देते हैं। सो गाइस, इस तरीके से आप सिंपल से स्टेप्स से आप अपनी सिम को ब्लॉक कर सकते हैं। सबसे बड़ी आपको परेशानी ये आ जाती है कि एयरटेल के नंबर से ही आप 198 और साथ में 121 पर एयरटेल की कस्टमर केयर को कॉल कर सकते हैं। तो अपने रिलेटिव की देख लेना, कोई एयरटेल की सिम यूज करता हो तो उनसे भी आप कॉल कर सकते हैं। बट अगर आपके पास में कोई भी रिलेटिव नहीं है और आपको अर्जेंट है, अभी आपको ब्लॉक कराना है, तो इसके लिए सिंपल से आप किसी अदर कंपनी के नंबर से आप एयरटेल के कस्टमर केयर को कैसे कॉल करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो अगर आप नॉन एयरटेल नंबर से कॉल लगाना चाहते हैं तो ये वेबसाइट आपको इधर पर सर्च करना है क्रोम ब्राउजर पर W W W dot Airtel dot in slash contact dash non dash Airtel आपको सर्च कर देना है। एंड सिंपल से सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप के वेबसाइट आपके सामने आ जाती है। इधर पर जैसे कि आप देख सकते हैं ऑलरेडी मेंशन है customer care non for Airtel postpaid prepaid calling from non Airtel numbers, और साथ में नीचे जैसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो एयरटेल प्रीपेड और साथ में एयरटेल पोस्टपेड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आपका एयरटेल प्रीपेड नंबर था तो प्रीपेड पर क्लिक करेंगे, पोस्टपेड का नंबर था तो पोस्टपेड पर क्लिक करेंगे।
तो सिंपल से इधर पर सभी स्टेट के नंबर्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप दिल्ली से हो तो दिल्ली का नंबर देखने को मिल जाता है, यूपी ईस्ट से हैं तो यूपी ईस्ट का कस्टमर केयर का नंबर देखने को मिल जाता है। मतलब इधर पर मैं डिस्प्ले पर भी दिखा रहा हूँ आपको, इनसे आप नोट भी कर सकते हो। अगर आपको जल्दी है वेबसाइट नहीं सर्च कर पा रहे तो इससे आप अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर भी कॉल कर सकते हैं। दिल्ली से है तो दिल्ली का नंबर शो हो रहा है, यूपी ईस्ट का है, यूपी वेस्ट का है, पंजाब का है, हरियाणा का है, ऑल स्टेट का इधर पर जैसे कि आप देख सकते हैं वेस्ट बंगाल, बिहार और साथ में आसाम, उड़ीसा और साथ में इधर पर सभी स्टेट के नंबर शो हो रहे हैं। तो इन पर कॉल लगाकर सिंपल से आप नॉन एयरटेल नंबर से कॉल लगाकर अपनी सिम को ब्लॉक करा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास में एयरटेल सिम नहीं है तो आप कॉल लगाना चाहते हैं तो इन नंबर से कॉल लगा सकते हैं। इस वेबसाइट को सर्च कर कर भी आप देख सकते हैं, वरना मैंने वीडियो में आपको दिखाई दिया है सभी स्टेट के नंबर। सो गाइस, इस तरीके से आप अपनी एयरटेल सिम को ब्लॉक करा सकते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस में आपको बता दूं, अगर इस टाइप से भी नहीं करा पा रहे हैं तो आपको किसी भी नियरेस्ट एयरटेल के स्टोर पर जाना है एंड सिंपल से उनसे बोलना है सर मेरी सिम लॉस्ट हो गई है, इसको ब्लॉक कर दीजिए। वो इंस्टेंट ब्लॉक कर देंगे, विदाउट एनी चार्ज के आपकी सिम ब्लॉक कर देंगे। तो इस तरीके से भी अगर आप इतना सब नहीं कर पा रहे हैं तो एयरटेल के स्टोर पर भी जाकर कर सकते हैं। एंड गाइस, अब हम बात करते हैं कि अगर आप एयरटेल के स्टोर पर भी नहीं जा रहे हैं और आपका फोन लॉस्ट नहीं हुआ है, आपकी सिम ओनली लॉस्ट हुई है और आपके फोन पर एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन डाउनलोड है, तो एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन के हेल्प सेक्शन पर भी जाकर अपनी सिम को ब्लॉक करा सकते हैं, अपनी आधार डिटेल देकर अपने नंबर को ब्लॉक करा सकते हैं। तो गाइज ये कुछ आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। अब गाइज हम बात करते हैं, अगर आपने अपनी सिम को ब्लॉक करा लिया है, अब आप सोचते हैं भाई हमारी वो सिम तो चली गई, अब हमको सिम की जरूरत है, तो आपको कैसे उसको रीएक्टिवेट कराना है अपने ही नाम पर, मतलब आपके ही नेम पर वो सिम थी, अब आप कोई न्यू स्मार्टफोन लेकर या फिर आप किसी न्यू स्मार्टफोन पर सिम को डालना चाहते हैं, अब सोचते हैं भाई उसको फिर से हमें ऑन कराना है, हमारी इंपॉर्टेंट सिम थी वो आपकी इंपॉर्टेंट सिम होगी मुझे पता है। एंड इसके लिए सिंपल से आपको किसी भी नियरेस्ट एयरटेल स्टोर पर ही विजिट करना पड़ेगा, ऐसे आप बिल्कुल भी नहीं ऑन करा पाएंगे। नियरेस्ट एयरटेल स्टोर पर जाने के बाद उनसे आपको बोलना है सर मेरी सिम लॉस्ट हो गई थी तो इसको सिम को स्वैप कर दीजिए। आपको सिंपल से बोल देना सिम को रिप्लेसमेंट भी कर दीजिए या फिर सिम को स्वैप कर दीजिए। तो आपकी कुछ डिटेल लेंगे, आधार डिटेल मांगेंगे, आधार कार्ड लेंगे और हो सकता है फिंगरप्रिंट लगाएंगे और सिंपल से आपको एक डुप्लीकेट सिम, मतलब उसी नंबर की सिम आपको निकाल कर वो प्रोवाइड करा देंगे, फिर आप आराम से यूज कर सकते हैं। तो एयरटेल स्टोर पर ही जाना पड़ेगा अपने सिम को रीएक्टिवेट कराने के लिए, वही नंबर आपको आपको आईडी पर देखने को मिल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से आप अपनी सिम को रीएक्टिवेट भी करा सकते हैं। सो गाइज और भी आपको कोई भी परेशानी आ रही है तो मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, फुल आपकी हेल्प करने वाला हूं। बाकी तो मैंने आपको फुल डिटेल से बता दिया है कि आपको अपने एयरटेल सिम की लॉस्ट एयरटेल सिम को कैसे ब्लॉक कराना है। सो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching guys.